हेलो दोस्तों, और कैसे आप सभी लोग? मैं आप सबका अपना अविनाश, आप लोग के अपने YouTube channel the talent Guru में आप सभी लोग का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं दोस्त आप सभी लोग मस्त होंगे, खुश होंगे, बिंदास होंगे और पढ़ाई आप लोग की अच्छी तरीके से चल रही होगी। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि हम लोग लगातार प्रैक्टिस सेट हमारा चल रहा है, जिसमें हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये चल रहा है। जो भी ऑनलाइन पेपर हुए हैं उसी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के हमारा जो चल रहा है, जिसमें हमने साइकोलॉजी का हमने सत्रह तारीख का साइकोलॉजी हमने कंप्लीट कर लिया था सत्रह जनवरी। आज ये हमारा सत्रह जनवरी का क्या है, ये MATH पेडागोजी है। ठीक है, MATH आज हम देखने वाले हैं, MATH में क्या क्या क्वेश्चन था। चलिए तो पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने, और आप लोग बताइए कि इसका क्या आंसर होगा। आप लोग को हर क्वेश्चन के लिए मैं एक मिनट टाइम दूंगा, आप एक मिनट में क्या करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है और आपको आंसर करना है। तो बताइए इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा। और दूसरी बात ये भैया कि आप जो है कि अपना नंबर पहले से अपने कॉपी पे, अपने कॉपी पे क्या है कि नंबर डाल के लिख लीजिए। अपने कॉपी पे आप लोग नंबर डाल के लिख लीजिए, जिससे क्या होगा कि आप लोग अपना लास्ट में चेक कर पाएँ कितना आंसर हमारा सही हुआ, कितना गलत हुआ। ठीक है, तो बताइए इसमें क्या सही होगा। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी ज्यामिति महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। ज्यामिति के बारे में पूछ रहा है, किसके बारे में? ज्यामिति। ज्यामिति में क्या होता है भैया कि हमने आपको बताया है कि आप वेन हिले का ज्यामिति पढ़ेंगे। किसका? वेन हिले का ज्यामिति। मैं ज़्यादा ज़्यादा व्याख्या नहीं करूंगा क्योंकि व्याख्या करने में ज़्यादा समय चल जाता है। आप लोगों को बस आंसर देखना, क्योंकि आपको जिसको अगर व्याख्या चाहिए तो पहले भी अपना जो प्रीवियस जितने भी सारे वीडियो हैं उसको आप लोग देख लीजिए, क्योंकि व्याख्या करने में ज़्यादा समय चला जाएगा, क्योंकि एग्जाम बहुत करीब है, तो हमको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन क्या करना है, अटैम्प्ट करना है। तो बस इतना दिमाग में रखिए कि ये वेन हिले से क्वेश्चन है। वेन हिले में दृश्यीकरण पहला स्टेज होता है, ठीक है, पक्षांतर कहीं होता नहीं है, रूपांतरण, तो यहाँ से हमारा ए सही हो जाएगा और क्या सही हो जाएगा, सी सही हो जाएगा। किसमें ए और सी? ए में, तो ए हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। आप इसमें बताइए कि इसमें क्या सही होगा। ठीक है, बताइए। एनसीएफ से क्वेश्चन है आपका। राष्ट्रीय पाश्चर्य रूपरेखा, राष्ट्रीय पाश्चर्य रूपरेखा, क्वेश्चन को अच्छे से रीड करिए और बताइए क्या होगा। राष्ट्रीय पाश्चर्य रूपरेखा के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से गणित शिक्षण का उद्देश्य प्राथमिक कक्षाओं के लिए न्यूनतम है, मतलब सबसे कम है। तो आपको एक चीज़ समझ में आ रही है कि जितने भी सारे ऑप्शन है सब पॉजिटिव होंगे, लेकिन कौन सबसे कम महत्वपूर्ण है इसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ क्या सही होगा, द्विक स्थान संबंधित समझ में वृद्धि करना, ठीक है, गणित के प्रति रुचि को पोषित करना, ये भी सही है, वास्तविक जीवन के अनुभवों को गणित से जोड़ना यह तो सबसे ज़्यादा है, बीज बीजी चिंतन की कुशलताओं को विकसित करना। सारे पॉजिटिव ऑप्शन हैं, आपको बताना है कि सबसे कम पॉजिटिव कौन सा है।
चलिए तो यहाँ सबसे कम पॉजिटिव क्या होगा, देखिए सबसे ज़्यादा पॉजिटिव तो हमारा ये है, ठीक है ना। फिर इसके बाद क्या है, ये जब बालक के पूर्व ज्ञान से जोड़ के उनके अनमोल वरीयता देंगे, उसे जोड़ के पढ़ाएंगे तो उनके अंदर आएगी रुचि, ठीक है। जब रुचि आएगी तो उसके अनुसार दुख संबंधित का मतलब ये होता है प्रतिचित्रण से, तो कहीं ना कहीं ये भी क्या इंपॉर्टेंट है। बीज गणित क्या है, प्राथमिक स्तर पे अभी नहीं है, बीजी चिंतन, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा सही हो जाएगा क्योंकि सबसे कम है। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब बताइए, डिन्स ब्लॉक आपको हमने अच्छे से पढ़ाया हुआ है, डिन्स ब्लॉक, ठीक है, डिन्स ब्लॉक या डाइंस ब्लॉक अच्छे से हमने पढ़ाया है। तो कह रहा है कि का उपयोग करते हुए नहीं पढ़ाया जाता, मतलब क्या नहीं पढ़ाया जाता है आपको ये बताना है। डाइंस ब्लॉक बताना है क्या क्या चीज़ें आपको नहीं पढ़ाई जाती है। इसमें भैया आपको मैं थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। आप बार बार आपको बताते हैं तो फिर भी जैसे इसमें क्या क्या होता है इसको आप ध्यान देखिए। आपका इसमें होता है जोड़ घटाना गुणा भाग, क्या क्या सिखा सकते हैं, जोड़ सिखा सकते हैं, ठीक है, घटाना सिखा सकते हैं, ठीक है, गुणा सिखा सकते हैं इससे, और क्या सिखा सकते हैं, भाग सिखा सकते हैं आप इससे, ठीक है, संख्या का जोड़ घटाना गुणा भाग सिखा सकते हैं, और क्या सिखा सकते हैं, यहाँ से आप बच्चे के अंदर अस्थानी मान सिखा सकते हैं। क्या सिखा सकते हैं, अस्थानी मान। तो मेरा बी ऑप्शन एक सी, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्या है, डाइंस ब्लॉक से क्या नहीं सिखा, देखो अस्थानी मान सिखा सकते हैं, अस्थानी मान भी सिखा सकते हैं, संख्याओं का योग भी सिखा सकते हैं, मल्टीप्लाई भी सिखा सकते हैं। जो चीज़ नहीं सिखा सकते हैं वो क्या हमारा प्रायिकता है, ये हमारा क्या हो जाएगा सही, और ये सब क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे, चलिए इसमें बताइए क्या सही होगा। निम्नलिखित में कौन, निम्नलिखित में से कौन से बच्चों में पूर्व संख्या या प्री नंबर अवधारणा के निर्माण में संबंधित है, बताइए। पदानुक्रम समावेशन, एकाएकी संगति, माप, बताइए इसमें से क्या सही है, ठीक है। तो अब हमारा क्या समझ में सही होगा, ये कह रहा है बच्चों के पूर्व संख्या प्री नंबर मतलब एक एक करके, और क्या होगा माप, ठीक है ना, ये हमारा दोनों सही होगा। पदानुक्रम समावेशन अलग चीज़ें हैं। तो यहाँ कहाँ मेरा ए और सी मिल रहा है, ए ए और सी, ए और सी, ए और सी, भैया आपको किस ऑप्शन में है, ए और सी, ए और बी, अच्छा माप है ना, सॉरी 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 सॉरी, यहाँ पे माप पूछा है आपसे, ये माप है, यहाँ पे हमारा ए और बी सही होगा। क्या सही होगा, ए और बी, सी नहीं सही होगा। ए और बी किस में है, ए और बी सी ऑप्शन में, ठीक है ना। पदानुक्रम समावेशन के बारे में हमने आपको अच्छे से बताया हुआ है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
चलिए बताइए भैया। गणित में कक्षा आधारित आकलन, आकलन, आकलन तीन प्रकार का, तो अधिगम के लिए आकलन, अधिगम का आकलन, अधिगम के रूप में आकलन। ठीक है, आकलन हम इसलिए करते हैं ताकि बच्चे की कमियों को जान सकें। आकलन का मतलब होता है मापना, तौलना या आंकना। तो क्या सही होगा भैया यहाँ पे? क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, बताइए क्या सही होगा। ठीक है, <clears throat> आकलन का मतलब होता है सभी विद्यार्थियों के अद्वितीय गुणों, अनुभवों एवं कुशलताओं का ध्यान रखना और सम्मान करना। ठीक है, विद्यार्थी की चिंतन प्रक्रिया के बारे में जो प्रकट हो रहा है उसे प्रतिबिंबित करना, मतलब जो भी उसे परेशानी हो रही है उसे क्या करना, दूर करना है। और छात्र को गंभीर अधिगम कठिनाइयों का निदान, मतलब कारणों का पता लगाएं कि आप आकलन करने का मतलब ये होता है कारणों का पता लगाएं, और जब कारणों का पता लगाएं सूक्ष्म विधियों का प्रयोग करेंगे, शिक्षण विधियों का, जिससे क्या है बालक को अच्छे से आप समझा सकें। तो इसमें से पूछ रहा है आपसे भैया कि आकलन आधारित आकलन कौन सा है, कक्षा आकलन। तो कह रहा है कि सभी विद्यार्थियों के अद्वितीय गुणों, विशेषताओं, अनुभवों, कुशलताओं का ध्यान रखना और सम्मान करना चाहिए। ठीक है, पहला क्या है, पहला तो हमें सही लग रहा है, तो पहले को हम अभी होल्ड करके रखते हैं। ठीक है, पहला हमारा क्या है, लगभग सही है। गणित निर्देशों, निर्देश का मतलब यह नेगेटिव सेंटेंस, निर्देश मतलब नेगेटिव सेंटेंस, भिन्न एक ही पृथक, पृथक भी क्या क्या है, नेगेटिव सेंटेंस है, अलग नहीं करना है। तीसरा क्या है, विद्यार्थी की चिंतन प्रक्रिया के बारे में जो प्रकट हो रहा है उसे प्रतिबिंबित करना। ठीक है, तो मेरा ए और सी सही होगा। ए और सी किस ऑप्शन में, डी ऑप्शन में। ए और सी किस ऑप्शन में भैया, डी ऑप्शन में। ठीक है, तो ए और सी कहाँ पे हमारा, डी में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बताइए इसमें क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गणित की प्रकृति के बारे में, गणित की प्रकृति के बारे में। गणित क्या होता है भैया, अमूर्त है। गणित भी क्या है, गणित है एक अमूर्त। गणित क्या होता है हमेशा, गणित अमूर्त है, इस बात को याद रखिए। गणित क्या है, पैटर्न पे आधारित है, ठीक है ना। पैटर्न को क्या कहते हैं, ऋण कहते हैं। गणित का ऋण को किसे क्या कहते हैं, गणित का ऋण किसको कहा जाता है, पैटर्न को गणित का ऋण कहा जाता है। और बताइए और क्या हो सकता है। चलिए, वैज्ञानिक दृष्टिकोण भी किससे पैदा होता है, गणित से। सोचने विचारने की क्षमता गणित से। गणित के अंदर, गणित से क्या होता है, बच्चे के अंदर आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता का विकास होता है। किसका, आत्मविश्वास, आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता, आत्म, आत्मनिर्भरता, ये सारा कुछ लिखवाया गया आपको। और गणित क्या है, अमूर्त है। गणित क्या है, पैटर्न पर आधारित है। गणित में क्या होता है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बढ़ावा मिलता है, सृजनात्मक शक्ति, रचनात्मक चीज़ों क्या है बढ़ावा मिलता है। गणित तो क्या है, आत्मविश्वास बढ़ता है। और गणित से क्या होता है भैया कि आत्मनिर्भरता का विकास होता है। और ये हमारे मस्तिष्क से सोचने विचारने समझने की क्षमता क्या होती है, विकसित होती है। तो यहाँ पे हमारा क्या सही होगा, आइए देखते हैं।
पैटर्न क्या गणित को विज्ञान के प्रतिमानों, हाँ ये पैटर्न दिख रहा है ना, पैटर्न। अब हमने बताया था गणित का समावेशन सभी सब्जों सब गणित किया जा सकता है सभी सब्जेक्ट में, ठीक है। गणित के स्वयं क्या होते हैं, स्वयं के संकेत होते हैं। गणित स्वयं क्या संकेत भी होते हैं, ऐसी खुद स्वयं क्या है, भाषा भी है, ठीक है। गणित एक तरह से क्या है, गणित एक तरह से क्या है भैया, विज्ञान है। गणित एक तरह से क्या है कि गणित एक तरह से विज्ञान ही है। चलिए, तो पहला तो हमारा सही लग रहा है। कह रहा है गणित अमूर्त विचारों में संभावित संबंधों का अन्वेषण है। संभावित, संभावित, ठीक है, ये भी ऑप्शन सही लग रहा है। आते क्योंकि गणित तर्क शास्त्र पर आधारित है, इसलिए गणित में रचनात्मक के लिए बहुत बहुत ही सीमित, ये देखिए यहाँ पे बहुत ही सीमित स्थान है, तो ये सी हमारा गलत लग रहा है। ए और क्या होगा हमारा, ए और बी सही है। कौन सा ऑप्शन में दिख रहा है भैया, ए और बी, ए और बी हमारा ए में दिख रहा है, तो ए और बी, ए हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब बताइए इसमें क्या है। उपचारात्मक शिक्षण सबसे अधिक सहायक है। हमने बताया था उपचारात्मक शिक्षण, उपचार क्यों किया जाता है, कारणों का उपचार का मतलब जब बालक के अंदर, बालक के सामने कोई समस्या दी जाती है तो जब बालक उस समस्या का समाधान करने के दौरान जो उसे कठिनाई होती है उसी चीज़ को क्या करना, पता कराना, क्या करना मतलब कारण का पता लगाना ही क्या कहलाता है, निदान। कारण का पता ही कहलाना क्या कहलाता है, निदानात्मक कहलाता है, चाहे निदान कह लीजिए। जब कारणों का पता चल जाता है तो उसके बाद अगला चरण आता है क्या, पराम निर्देश और परामर्श। किसका आता है, निर्देश, निर्देश एवं परामर्श। अगला आता है निर्देश और परामर्श। निर्देश और परामर्श किसके अंतर्गत आते हैं भैया, ये आते हैं उपचारात्मक के अंदर, उपचारात्मक के अंदर, उपचारात्मक के अंदर आते हैं। निर्देश का मतलब होता है बच्चे को क्या करना है, बच्चे को रास्ता दिखाना मतलब निर्देश, और उस रास्ते पर साथ लेके जाना परामर्श। इसको हमने बहुत अच्छे से बताया हुआ है। तो यहाँ पे हमारा क्या सही होने वाला है, कह रहा है उन छात्रों के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं में सम्मिलित, प्रतियोगी परीक्षाओं में सम्मिलित नहीं करना भैया। कारणों का पता लगाना है कि क्या बच्चे क्यों नहीं सीख पाए, जो चीज़ हमने पढ़ाया उसको क्यों नहीं सीख पाए, इसके बारे में जानने के लिए हम क्या करते हैं, करते हैं। पाठ को पुनरावृत्ति, ये भी गलत होगा हमारा, ये भी गलत होगा। समस्या समाधान के शिक्षण, समाधान के शिक्षण के लिए, समस्या समाधान के शिक्षण के लिए, ठीक है, रोके रहिए। गणितीय संकल्पनाओं को समझने में विद्यार्थी जिन कठिनाइयों का सामना करते हैं और उनका, उनको संबोधित करने और विद्यार्थियों के प्रदर्शन को सुधारने के लिए, हाँ कहीं न कहीं भैया ये क्या होगा, डी हमारा सही होगा। ये भी सही है। शिक्षण के लिए क्या आता है कि मतलब शिक्षण विधियों को कैसे कैसे चेंज करके ला सकें, लेकिन उससे बेटर हमको डी लगा, तो इसलिए क्या होगा, डी हमारा सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
अब इसको बताइए क्या सही होगा अच्छे से। रचनात्मक मतलब हमने बहुत बार आपको बताया है, रचनात्मक का मतलब हमने बहुत बताया। रचनात्मक मतलब होता है सृजनात्मक। क्या कहलाते हैं? रचनात्मक कहे, चाहे सृजनात्मक कहे, चाहे वैज्ञानिक दृष्टिकोण कहे, क्या कहे? वैज्ञानिक दृष्टिकोण। ठीक है, ये सब क्या है? एक तरह से कह सकते हैं अमूर्त चिंतन। क्या कह सकते हैं? अमूर्त चिंतन। और हम क्या कह सकते हैं, जहाँ रचनात्मक का सेंस तभी आएगा जब बालक के अंदर क्या आएगा? विश्लेषण क्षमता। क्या आएगी? विश्लेषण क्षमता। या तो कह सकते हैं क्या? आगमन विधि। क्या कह सकते हैं? आगमन विधि। ये सब किसके अंतर्गत आएंगे? रचनात्मक के अंतर्गत आएंगे। तो बताइए यहाँ क्या सही होगा। चलिए, कह रहा परियोजना, ठीक है, और क्या प्रश्न उत्तर क्विज, ये तो होगा ही नहीं, ठीक है ना। क्या आप, अच्छा नहीं, कौन सी विधि नहीं हो सकती है, तो यही सही हो जाएगा। दैनिक विवरण ये तो सही है, सत्र अंत ये नहीं होगा, सत्र अंत, ठीक है, या तो ये या तो ये। आप बताओ दोनों में सबसे ज़्यादा गलत कौन सा है, तो दोनों में सबसे गलत कौन सा होगा हमारा? डी होगा। ठीक है, एक होता है सतत मूल्यांकन और ये क्या है, ये सतत मूल्यांकन एक होता है, सतत में लगातार परीक्षा ली जाती है, और जो वर्ष के अंत में होता है इसे कहते हैं व्यापक मूल्यांकन। क्या कहते हैं? व्यापक मूल्यांकन कहते हैं, या तो योगात्मक। क्या कहते हैं? या तो योगात्मक मूल्यांकन। इसको दो नाम है, सतत मतलब होता है लगातार और व्यापक मतलब है साल के अंत में। जब साल के अंत में आपको पता चल पाए बच्चे क्या चीज़ें नहीं सीख पाए तो क्या उनको आप सुधार नहीं सकते हैं अच्छे से। कह रहा है गणित में त्रुटियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा या सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है, आप इसको पहचानना भी है। आइए डायरेक्ट ऑप्शन पढ़ते हैं। यदि गणित में एक छात्र बहुत सारी त्रुटियां कर रहा है तो इसका अर्थ यह है कि उसके गणित करने की क्षमता का अभाव है। नहीं भैया, त्रुटियां कर रहा है, त्रुटियों को अधिगम का हिस्सा मानते हैं। क्या मानते हैं? अधिगम का, अधिगम का हिस्सा माना जाता है। त्रुटियों को अधिगम का क्या माना जाता है? हिस्सा मानता है। गणित की भ्रांतियां के बारे में अंतर्दृष्टि देती है। अच्छा, शिक्षण को छात्र को ऐसे पर्याप्त रूप से चुनौतियों का देना चाहिए जिसमें उनके त्रुटियों होना ही संभव है। बताइए भाई यहाँ पे क्या सही होगा। क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया है, अब आपको बताना है।
चलिए, तो कह रहा है यहाँ पे कि क्षमता का अभाव होता है, तो ये हमारा गलत होगा। भ्रांतियों के बारे में अंतर्दृष्टि देती है। त्रुटियां क्या है कि भ्रांतियों के बारे में मतलब गलतियों के बारे में बताती है कि आप गलतियां कहाँ कर रहे हैं, तो बात सही है। ये कह रहा है शिक्षार्थियों को ऐसे पर्याप्त और रूप से चुनौती देना चाहिए जिसमें त्रुटियां होने की संभावना हो। जब त्रुटियां होने की संभावना होगी, जब उसे करके सीखेगा, जब जानेगा त्रुटियां कहाँ पे ज़्यादा हो रही हैं, तो वहाँ से बच्चा क्या है उस चीज़ को ज़्यादा सीखेगा। तो यहाँ हमारा कहीं ना कहीं क्या सही होने वाला है, बी और सी। बी और सी किसमें सही है, सी में। थर्टी नाइन। अब बताइए, जॉर्ज पोलियो पिछले क्लास में आपको बताए थे, पिछले प्रैक्टिस सेट में जॉर्ज पोलियो के बारे में मैंने बताया था। जॉर्ज पोलियो ने गणित समस्या के क्या, जॉर्ज पोलियो क्या गणित समस्या, आधार निम्न में से कौन सी गणित समस्या के न्यूनतम संबंधित, इतने ने क्या है चार प्रकार के दिया है। क्या क्या दिया इन्होंने, पहला इन्होंने बताया था, इसको ध्यान से आप लोग पढ़ लीजिएगा। पहला क्या बताया था, समस्या को समझना। पहले क्या है, समस्या को समझना, समस्या को समझना। दूसरे में क्या भैया, दूसरे में समस्या को हल करने के लिए योजना या रणनीति बनाना। क्या बनाना, योजना। योजना आ सकता है या तो क्या आ सकता है, रणनीति, ठीक है ना, योजना बनाना या रणनीति बनाना। पोलियो के भैया ये चार वो चीज़ हैं, इन्होंने चार तरह के दिया है, ये इन चारों पॉइंटों को आप याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ से बार बार आएगा। एक समस्या को समझना, फिर दूसरे में योजना का निर्माण करना, तीसरा है उत्तर की व्याख्या करना। तीसरा क्या होता है, उत्तर की व्याख्या करना, उत्तर की व्याख्या करना, ठीक है ना, उत्तर की व्याख्या करना। और लास्ट में चौथा चरण इनका क्या कहता है, योजना को लागू करना। क्या करना, योजना को लागू करना, योजना, योजना को लागू करना। ये चार चरण होते हैं। इन्हीं चरणों के हिसाब से क्या है, ये जॉर्ज पोलियो ने गणित समस्या के चार सिद्धांत, इनके चार सिद्धांत हैं, और जिसमें समस्या का एकमात्र प्रत्यक्षकरण हल खोजना, मतलब ये। तो अब यहाँ से पूछा है न्यूनतम संबंधित है, देखिए क्या क्या संबंधित है। पहला भी संबंधित है समस्या को समझना, ये रणनीति ये भी संबंधित है, समस्या को एकमात्र, और ये भी संबंधित है, यही नहीं संबंधित है, यही हमारा क्या होगा, सही होगा, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। क्योंकि इसी के बारे में पूछा है कि समाधान में न्यूनतम संबंधित मतलब सबसे कम संबंधित कौन है, तो आपको ये चार याद होने चाहिए।
अब बताइए, कह रहा है यहाँ से कि पर्यावरण स्टार्ट है, यहाँ से हमारा क्या है, EVS स्टार्ट है, EVS यहाँ से हमारा स्टार्ट है, ठीक है। MATH का पंद्रह क्वेश्चन था वो पेडागोजी खत्म हो गया, यहाँ से हमारा EVS स्टार्ट है। EVS में क्या कह रहा है कि 26 जनवरी 2001 को भुज में भूकंप के झटके लगे थे। भुज किस राज्य में स्थित है? भुज किस राज्य में स्थित है? तो ये भैया भुज जो है गुजरात में स्थित है। यहाँ पे जो है 26 जनवरी 2001 को क्या है, भूकंप के झटके लगे थे, ठीक है, जिसमें क्या है हज़ार लोग की मृत्यु हो गई थी। अब भूकंप जो है कि छः दशमलव छः दशमलव नौ रिएक्ट, ठीक है, नौ रिएक्ट की स्पीड था यहाँ पे। और यहाँ देखिए, और यहाँ पे जो है कि 20 किलोमीटर उत्तर, ठीक है, कहाँ पे ये कच्छ जिला, एक क्या है, कच्छ जिला है, ठीक है, कच्छ जिला से भुज से 20 मीटर की उत्तर की तरफ ये क्या हुआ था, आया था। कच्छ जिला में क्या पड़ता, गुजरात कहाँ पड़ता है, कच्छ जिला में, और यहीं के आसपास 20 किलोमीटर दूर तक क्या है, भूकंप आया था 26 जनवरी 2001 को। और यहाँ पे लगभग हज़ारों लोगों की क्या हो, मृत्यु हो गई थी। और इस भूकंप क्या है, छः दशमलव एक रिएक्टर थी। समझ रहे हैं भूकंप की तीव्रता, ये क्या है, भूकंप की तीव्रता है, ये भूकंप की क्या है, तीव्रता है, तीव्रता, यह भूकंप की तीव्रता है। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये सब लोग जानते हैं राजमा चावल और छोले भटूरे किस राज्य में खाए जाते हैं? तो ये भैया किस राज्य में खाए जाते हैं, आप लोग बताइए, किस राज्य में छोले भटूरे और राजमा? तो ये हमारे खाए जाते हैं भैया पंजाब में। किसमें खाया जाता है ये? पंजाब में, ठीक है, ये खाए जाते हैं पंजाब में। और जो दो तीन हैं उनके बारे में भी आप लोग जान जाइए कि किस किस में खाया जाता है। देख लीजिए यहाँ पे आप लोग को ये पता होना चाहिए, इसको पढ़ लीजिए भैया। यहाँ पे पंजाब में भैया क्या क्या खाया जाता है, मक्के की रोटी और सरसों का साग, और इससे आंवला, और यहाँ छोले भटूरे, राजमा चावल, पराठे एवं लस्सी लोकप्रिय भोजन है कहाँ का, पंजाब का। और, और देखिए गुजरात में क्या है, गुजरात में भैया ढोकला और थपेला, ढोकला और थपेला खाया जाता है। इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा। उत्तराखंड में भैया दाल रोटी, दाल रोटी, मंडवे की रोटी तथा गहत की दाल और भानु और भाटी फाफुली आदि खाए जाते हैं। छत्तीसगढ़ में क्या मालपुआ खाया जाता है, चावल को कूट कर उसमें गुड़ को मिलाकर बनाया जाता है क्या, मालपुआ, परा, मथिया और बारा। देखिए ये सब कहाँ खाए जाते हैं, छत्तीसगढ़। तो आपको जब भी कुछ पूछेगा आपको इन सब के बारे में पता हो। पंजाब छोला भटूरे और गुजरात, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ में क्या क्या खाए जाते हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रखिए भैया आप अपने पास, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, अभी ये तो हो चुका था, अब आगे आते हैं इसके बाद वाले।
इस क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, पहले क्वेश्चन को अच्छे से रीड किया करिए, इसके बाद देखिए क्या आंसर होगा, फिर उसके बाद मैं बताता हूँ क्या होना चाहिए। नीचे दिए गए किस शहर में केवल एक प्रकार के खजूर के वृक्ष पाए जाते हैं। अभी सुबह ही पढ़ा है मैंने आप लोग को, अभी सुबह मैंने जब प्रैक्टिस क्या है, जब ऐसे हम बात कर रहे थे सुबह, तो सुबह अभी रिवीजन क्लास में हमने बताया कि एक ही प्रकार के पेड़ जो खजूर कहाँ पाए जाते हैं, अबू धाबी। कहाँ पाए जाते हैं भैया? अबू धाबी। याद आया कुछ? अबू धाबी। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या होना चाहिए? डी होना चाहिए। आगे बढ़े तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि अबू धाबी में, और कह रहा है गंदाहार, ये कराची, ये बर्लिन। अच्छा, अबू धाबी से रिलेटेड और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, आप क्या जानते हैं? अबू धाबी में भैया जो क्या है, रुपए को, रुपये, रुपए को क्या कहा जाता है? दिरहम। रुपए को क्या कहता है? दिरहम। रुपए को दिरहम कहता है। यहाँ जो पानी है, यहाँ भैया जो पानी है ना, पेट्रोल से भी ज़्यादा महंगा है, पेट्रोल से भी ज़्यादा महंगा पानी मिलता है कहाँ? अबू धाबी में। ये पूरा रेगिस्तानी इलाका है, यहाँ पर केवल एक ही प्रकार के पेड़ मिलता है, वो क्या है? खजूर। तो याद रखना है, रुपए को दिरहम कहा जाता है। यहाँ पानी से भी ज़्यादा महंगा क्या है? अरे पेट्रोल से भी ज़्यादा महंगा क्या है? पानी। पानी ज़्यादा महंगा है यहाँ पेट्रोल से भी ज़्यादा। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे वर्षा बहुत कम होती है, ये आप लोग पहले से जानते हैं। आप भैया यहाँ देखिए, ये बहुत तगड़ा क्वेश्चन आपका। आप बताइए भैया कि भोपाल गांधी नगर के ठीक पूर्व में है, भोपाल गांधीनगर के ठीक, भोपाल गांधीनगर के ठीक पूर्व में है तथा बेंगलुरु भोपाल के ठीक दक्षिण में है, तो बेंगलुरु के सापेक्ष गांधीनगर की दिशा क्या होगी? आप सॉल्व करिए पहले इसको, क्वेश्चन सॉल्व करिए, फिर मैं बताता हूँ क्या होना चाहिए। चलें स्टार्ट करें। ये कह रहा है भोपाल, मान लीजिए क्या है, भोपाल यहाँ पे है, ठीक है, गांधीनगर के ठीक पूर्व में। तो आपको पता है भैया, ऐसे डायरेक्शन बना लीजिए, यहाँ हमारा पूर्व होता है, ठीक है, यहाँ हमारा पश्चिम होता है, यहाँ हमारा उत्तर होता है और यहाँ हमारा दक्षिण होता है। ये कह रहा है कि गांधीनगर जो है ठीक पूर्व में है किसके, बेंगलुरु के, तो कहीं ना कहीं बेंगलुरु यहाँ होगा, तो इसके ठीक पूर्व में यहाँ क्या है, गांधीनगर है, ठीक है। अब भोपाल के ठीक दक्षिण में तथा बेंगलुरु भोपाल के ठीक दक्षिण में, अब बेंगलुरु जो है भोपाल के ठीक दक्षिण में, बेंगलुरु जो है बेंगलुरु भोपाल के ठीक दक्षिण, तो भोपाल के दक्षिण में कौन है भैया, बेंगलुरु, ये क्या है, भोपाल, ठीक है ना। तो यहाँ से क्या पूछ रहा है कि बेंगलुरु के सापेक्ष गांधी नगर की दिशा, बेंगलुरु के सापेक्ष यहाँ से ये पूछ रहा है गांधी, क्या पूछ रहा है यहाँ से आपसे ये पूछ रहा है कि ये किस दिशा में है। तो देख रहे हैं तो उत्तर और पश्चिम होना चाहिए, उत्तर और पश्चिम, इधर उत्तर है और इस तरफ क्या है पश्चिम, तो उत्तर और पश्चिम किसमें है, उत्तर और पश्चिम। कौन सा आंसर होगा हमारा, सी सही होगा।
लीजिए इस क्वेश्चन को पढ़िए और सॉल्व करिए, क्या होगा। चलिए देखिए क्या होता है इसका। ये क्या कह रहा है भैया कि चांगपा आदिवासी लोग जो पर्वत पर रहते, ये तिकोनी आकृति के टेंट का उपयोग करते करने के लिए करते हैं। ठीक है, टेंट का तिकोनी आकृति के टेंटों का उपयोग, ठीक है, उन्हें अधिक ठंड से बचते हैं। इन टेंटों का डिजाइन कैसा है? मतलब जब चांगपा की बात आई भैया तो चांगपा कहाँ के रहने वाले हैं? चांगपा आदिवासी कहाँ के हैं? चांगपा भैया लद्दाख। किसमें? लद्दाख। सॉरी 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 रुकिए, चांपा कहाँ के होने वाले हैं? लद्दाख। इस बात को याद रखिए। चांपा कहाँ भैया? लद्दाख। चांपा कहाँ? लद्दाख। ठीक है, और यहाँ जिस टेंट में लोग रहते हैं उस टेंट को क्या कहते हैं? रेबो। उस टेंट को क्या कहते हैं? रेबो कहते हैं। यहाँ बहुत अधिक क्या होती है? ठंड पड़ती रहती है। ठीक है, और ये जो चांगपा होते हैं ना, इनको घुमंतु कहते हैं। क्या करते हैं? घुमंतु। ये क्या होते हैं? ये घुमंतु होते हैं। ठीक है, ये घुमंतु जग चाहते होते हैं और टेंट जैसी जो डिजाइन तो उसे क्या कहते हैं? रेबो कहते हैं। ये चांग, ये किस इलाके में चांगपा रहते हैं? चांग, चांगथंग। उस इलाके को क्या कहते हैं? चांगथंग। ये पहाड़ों पर रहते हैं, ठीक है ना। पहाड़ों पर लगभग कितना मीटर ऊंचे? एक हज़ार वर्ष से भी पुराना ये। और इसमें क्या पूछ रहा है आपसे कि अत्यधिक ठंड से बचते हैं, इन टेंटों का डिजाइन कैसा है? एक हज़ार वर्ष से पुराना है, ठीक है, आठ सौ लगभग पुराना है, एक हज़ार वर्ष पुराना है, अत्यधिक पुराना है। ये पूछ रहा है इन टेंटों का डिजाइन लगभग क्या है? इन टेंटों का डिजाइन भी एनसीईआरटी में आपको देख लीजिए एक हज़ार क्या है, पुराना है। तो बात समझ में आई। लद्दाख है, लद्दाख में बहुत ठंडी पड़ती है, लगभग पाँच सौ, पाँच सौ किलोमीटर क्या है, पाँच सौ मीटर ऊपर ये ऊंचे चट्टानों पे क्या है अपना चांगपा या घुमंतु लोग रहते हैं। और रेबो क्या है, टेंट बना के रहते हैं। और लद्दाख से एक बात और बना लीजिए कि लद्दाख के जो छत होते हैं क्या होते हैं, लकड़ी के बने होते हैं और वो क्या होते हैं, समतल होते हैं। और निचली मंजिल में उनकी खिड़कियां नहीं होती हैं और निचले में क्या होती हैं, ये सब बकरियां रखते हैं वो सब, और ऊपरे वाले पे क्या करते हैं, अपने रहते हैं। तो घर से भी इन सब चीज़ों को याद करके रखिएगा आप लोग। आइए आगे, ये तो वही क्वेश्चन है, ये भी वही क्वेश्चन है, ठीक है। आइए इसको देखते हैं। चेराओ कहाँ का नृत्य है, कौन बताएगा? बताइए चेराओ कहाँ का नृत्य है?
चेराओ कहाँ का नृत्य है भैया? चेराओ जो भैया क्या है? मिजोरम का नृत्य है। चेराओ क्या है? मिरोजो मिरोज, मिजोरम का नृत्य है। अब उड़ीसा की बात कर लेते हैं। उड़ीसा में जो भैया क्या होता है कि यहाँ पे जो है कि छाऊ, क्या होता है? छाऊ। और यहाँ पे मिजोरम का हमने बता ही दिया। मैं एक बार आपको पूरा टोटल दिखा देता हूँ, जिसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। कहाँ गया? लीजिए ये, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए भैया, ठीक है। उड़ीसा राज्य में कौन कौन सा नृत्य किया जाता है? उड़ीसा में छाऊ, क्या भैया? छाऊ, मुनारी, उड़ीसी शास्त्री और कीसाबाड़ी। और असम में बिहू। बिहू एक प्रकार का त्यौहार होता है भैया। ये कब मनाया जाता है? जब चावल की कटाई होती है, तो जब फसल कटाई होती है तो फसल कटाई के बाद ये क्या होता है? ये त्यौहार मनाया जाता है। बागुरुम्बा भी यहीं का है। छत्तीसगढ़ में सरहुल, गेंडी, ककसारा, सुआ आदि। और मिजोरम में चेरावा, चेरावा एक प्रकार क्या होता है? नाच होता है। खुल्लम, चैलम, थंगलाम और जंगटलम आदि। ये सब आपको याद होना चाहिए, कहीं से भी क्वेश्चन आपका क्रिएट हो सकता है। चलिए इसको देखिए, आप इसमें बताइए क्या होगा, बताइए क्या होना चाहिए। हमारे देश में एक ऐसा क्षेत्र है जो ऊंचा, सूखा और समतल है और ठंडे रेगिस्तान के नाम से जाना जाता है। यहाँ वर्षा बहुत कम होती है। यहाँ पर बर्फ से ढके पर्वत और सूखे ठंडे सपाट मैदान है। यह क्षेत्र कहाँ? तो अभी इसके बारे में हमने बात बताया, अभी हमने इसके बारे में ही बात किया। बताइए क्या सही होगा। अभी कुछ देर पहले हमने क्या है, लेह लद्दाख के बारे में बात की, तो ये क्या है, इसका आंसर हो जाएगा लेह लद्दाख, ठीक है। चलिए, और आपको पता है, आगे आते हैं, ज़्यादा बात नहीं करेंगे भैया, ठीक है, क्योंकि हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटेंड करना है, अटेम्प्ट करना। लीजिए अगला क्वेश्चन, अब बताइए क्या सही है इसमें। प्राथमिक स्तर पर, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति है, ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब बताइए क्या है। अनुपरक, एकल विषय, एकल विषय तो है ये नहीं है, पाठ्य पुस्तक आधारित नहीं है, जीवन से जोड़ पढ़ाना है, अब ये भी नहीं, ये भी नहीं, अनुपरक, अनुपरक से कोई सेंसर नहीं निकल पा रहा है, सप्लीमेंट्री, तो क्या होगा? कह रहा है कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति क्या है? एकीकृत, एकीकृत, क्या होगा? एकीकृत, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
अब बताइए इसका क्या आंसर होगा। एनसीएफ से बार बार क्वेश्चन आ रहा है, एनसीएफ का आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये कह रहा है कि एनसीएफ, एनसीएफ यही है ना जी, हाँ, कह रहा है दिए गए कथनों में से कौन सा EVS सीखने के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 की सिफारिश करती है। सीखने के लिए स्कूल और घर समुदाय के बीच सुनिश्चित सीमाएं होनी चाहिए। सीमाएं, सुनिश्चित सीमाओं से बात नहीं समझ में आ रही है। कह रहा है कि, कि कौन सा EVS सीखने के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा का सिफारिश करता है। तो रट के सीखने को हतोत्साहित, हाँ बात सही है, हतोत्साहित करता है रट के सीखने पे। किताब शिक्षा के प्रस्थान, किताबी शिक्षा से प्रस्थान, ठीक है, किताबी शिक्षा से प्रस्थान, ये भी बात सही है। ये कह रहा है कि स्कूल में बच्चों के जीवन को बाहरी जीवन से जोड़ के, ये भी बात सही है। तो ये जो कह रहा है घर और स्कूल और समुदाय के बीच सुनिश्चित सीमाएं, कोई सीमाएँ नहीं होती भैया सीखने के लिए। सीखने के लिए क्या है, कोई सीमाएँ नहीं है। तो यहाँ पे मेरा बी सी डी किसमें सही है, तो बी सी डी, डी में सही है। चलिए इस क्वेश्चन में दिमाग लगाइए। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की शिक्षा शास्त्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अध्ययन शिक्षा शास्त्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? यह बाल केंद्रित है, अच्छा, यह किताब केंद्रित है, इसमें शिक्षक के रूप में, इसमें प्रशिक्षक के रूप में शिक्षक शामिल है, अच्छा, यह पुनः प्राप्ति प्रथाओं पर केंद्रित है। चलिए इसको तो कोई भी बता सकता है, बताइए भैया क्या सही होगा। यहाँ पे ये सही होगा, क्या होगा, बाल केंद्रित शिक्षा। इसमें ज़्यादा सोचने की बात नहीं थी। अब बताइए प्राथमिक स्तर EVS की सीखने की प्रक्रिया शिक्षकों के लिए चुनौती, शिक्षकों के लिए चुनौती, बच्चों के लिए रचनात्मक और पहल करने के लिए, बच्चों द्वारा हटकर सीखने के लिए, अवधारणाओं को वर्णन करने के लिए, EVS पाठ्य पुस्तक को सीखने को के एकमात्र संसाधन के रूप में उपयोग करने के लिए। बताइए यहाँ पे क्या होगा। रटने से तो ये गलत हो गया, वर्णन की बात नहीं करनी है, और संसाधन के रूप में एकमात्र से ये कहीं ना केवल दे रहा है, कहीं ना कहीं ये गड़बड़ है और ये वर्णना, ठीक है। तो रचनात्मक की बात हमेशा क्या होगी, सही होगी, हमने हमेशा बताया आपको। अब बताइए इसमें क्या सही है।
चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास सीखने के अधिकतम सुविधा प्रदान कर सकता है? सुविधा प्रदान कर सकता है अधिकतम सीखने के लिए। संदर्भ पुस्तकें, कहानी आख्यान, परीक्षा विवरण। बताइए भैया क्या इसमें सही होगा? अधिकतम सुविधा प्रदान कर सकता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आप इसको मैं एक बार इरेज कर दे रहा हूँ, आप लोग बताइए क्या सही होगा, बताइए सर। आपको हमने बताया कि जो भ्रमण विधि होती है वो सबसे सर्वश्रेष्ठ विधि क्या होती है? जो भ्रमण विधि होती है ये सबसे सर्वश्रेष्ठ होती है। इसके बाद जो है कि हमारी कहानी विधि आती है। कौन सी आती है? कहानी विधि, कहानी विधि, ठीक है। इसके बाद कुछ हमारा आता है। तो पहला भ्रमण विधि इसलिए सर्वश्रेष्ठ है कि इसमें श्रव्य और दृश्य दोनों चीज़ों की यूज की जाती है। इसमें बालक करके सीखता है तो इसके द्वारा सीखा हुआ ज्ञान लंबे समय तक के लिए स्थायी होता है। दूसरा क्या होता है? हमारी कहानी विधि। तो कहीं ना कहीं कहानी हमको किसमें मिल रहा है? बी में मिल रहा है, ठीक है। अगर ये व्याख्यान होता तो गलत होता है। ये लिखा आख्यान, आख्यान, ठीक है ना। इसलिए यहाँ पे क्या सही होगा हमारा? बी सही होगा। देखिए कौन कौन से विधि अच्छे होते हैं। खेल विधि, ठीक है ना, खेल विधि हमारी अच्छी होती है। कहानी विधि, भ्रमण विधि, खेल विधि, प्रोजेक्टर, और क्या होगा? प्रो प्रोजेक्टर विधि। प्रोजेक्टर के बाद सेमिनार, क्या होगा? सेमिनार, ठीक है ना। सेमिनार के बाद हमारा क्या हो सकता है? ये सब हमारे क्या है? ये सब जो है कि ये ऐसे क्रियाकलाप हैं जिससे क्या होगा कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे? सीख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या हमारा है। अब बताइए, निम्न में से कौन प्राथमिक स्तर पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम का विषय है? परिवार एवं दोस्त, हाँ, परिवार के संसाधन, जल संरक्षण, हमारा स्वभाव। बताइए कि जो पाठ्यक्रम का विषय में से कौन सा, ये पूछ रहा है कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम का विषय क्या है। तो भैया आपको हमने बताया था कि देखिए एक होता है थीम, ठीक है ना, एक होता है थीम और एक होता है उप थीम। एक होता है क्या? थीम, और एक है क्या हमारा उप थीम। ये आपको पता होना चाहिए। अगर एक भी पता है आपको तो उससे काम कर सकते हैं। इसमें क्या होता है? परिवार, क्या होता है? परिवार एवं मित्र। इसके बाद क्या है? आश्रय, क्या है?
आश्रय, फिर इसके बाद क्या है? भोजन, क्या है? इसके बाद भोजन है, फिर क्या है? यात्रा है, ठीक है। यात्रा के बाद क्या है? पानी है, पानी के बाद क्या है? जो चीज़ें हम बनाते हैं, ये सब हमारे क्या होते हैं? मुख्य थीम। इसके अलावा जो बचता है वो हमारा क्या हो जाएगा? उप थीम। तो मुख्य थीम सारे हमको दिख रहे हैं, तो इसमें किसमें आ रहा है? परिवार और दोस्त। कहीं ना कहीं किसमें आ रहा है? परिवार एवं दोस्त। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये आपके थीम और उप थीम से क्वेश्चन था, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे, अगर आप देखना चाहते हैं तो क्या है, पहला क्या है? परिवार है, दूसरा भोजन, तीसरा क्या है हमारा? आश्रय, चौथा पानी, यात्रा, चीज़ें हम जो बनाते हैं। तो ये प्राथमिक स्तर पे चल रही हैं चीज़ें। बताइए इसमें क्या सही है? क्वेश्चन को अच्छे से रीड करिए और बताइए क्या सही होगा। बच्चों के EVS के सार्थक सीख दी जा सकती है, दी जा सकती है कैसे? गतिविधियां धारित आयोजित, गतिविधियां आयोजित की जाती हैं, ठीक है। गतिविधियों के बाद चर्चा, ये तो और अच्छी बात है। शिक्षक द्वारा बच्चे के स्थानिक संदर्भों के अनुसार गतिविधियां संचालित की जाती है। बच्चों द्वारा डिजाइन किए गए समूहों को, समूह कार्यों को शिक्षक द्वारा बढ़ावा देना चाहिए, ये भी बात सही है। तो क्या पूछ रहा है भैया आपसे? सारे तो पॉजिटिव लग रहे हैं, ठीक है। अब गतिविधियां आयोजित, गतिविधियां आयोजित की जाती हैं। देखो आयोजन, ये तो बात हंड्रेड परसेंट सही है, ये भी बात सही है, ये भी बात सही है। तो कहीं ना कहीं आपको देखने के लिए मिलेगा बी सी डी और ए में गतिविधियां आयोजित की जाती हैं, ठीक है। गतिविधियां तो हमको कहीं A B B C D हमको बी में दिख रहा है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। गतिविधियां आयोजित की जाती हैं, बच्चों के EVS की सार्थक, सार्थक सीख दी जा सकती, सार्थक सीख दी जा सकती, गतिविधियां आयोजित की जाती हैं, ठीक है। पौधे विषय के मुद्दों के लिए सार्थक हो सकते हैं। बच्चों की थीम आधारित वर्कशीट, वर्कशीट याद रखिएगा, क्षेत्र भ्रमण मुद्दों के इर्द गिर्द आयोजित किए जाते हैं, शिक्षकों द्वारा प्रदर्शन दिए जाते हैं, आमंत्रित व्याख्यान के बाद सामूहिक कार्य का आयोजन। बताइए इसमें क्या सही होगा?
पौधे, पौधे के बारे में भी आपको बताना है। तो यहाँ क्या सही हो जाएगा हमारा? बी। पौधे के बारे में बताना है तो आपको क्षेत्र के भ्रमण के लिए लेके जाना है। वर्कशीट कहीं लिख के आप देंगे। शिक्षकों द्वारा प्रदर्शन मतलब कोई ना कोई चीज़ आप दिखाएंगे, ठीक है। आमर्तित व्याख्यान, व्याख्यान विधि गलत होता है भैया हमारा। सामूहिक कार्यों का आयोजन, बातें सही हैं, बच्चे को आपको लेके जाना पड़ेगा कहाँ? भ्रमण विधि पे। फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन बताइए क्या सही है, बताइए भैया। EVS पाठ्य पुस्तक के अलावा निम्नलिखित में से कौन सी EVS सीखने के लिए अधिकतम उपयोगी है? समाचार पत्र, सर्वेक्षण, ट्विटर, समुदाय के सदस्य। कह रहा है कि अधिकतम उपयोगी, सबसे अधिक कौन है? सबसे अधिक, सबसे अधिक, सबसे अधिक बताइए क्या है? सबसे अधिक क्या है? पाठ्य पुस्तक के अलावा निम्नलिखित में से सबसे अधिक क्या है? EVS पाठ्य पुस्तक के अलावा बताइए क्या सही होगा यहाँ पे। तो हमारा क्या सही हो जाएगा? समाचार पत्र से हम ज़्यादा समझेंगे, सर्वेक्षण भी अच्छी बात है, ट्वीट करना हर बच्चा ट्विटर चलाना नहीं जानता है, समुदाय से सीखेंगे। तो जो हमारा ए बी सी सही, ए बी डी होगा वो ये क्या होगा? सही हो जाएगा। ए बी डी ये हमारा क्या हो जाएगा? A B D, A B D यहाँ पे दिख रहा है हमको, ए बी डी, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए इसमें देखते हैं क्या गड़बड़ हो रहा है भाई साहब। हम्म, भोजन थीम, अभी तो थीम और उप थीम का क्वेश्चन एक हुआ था, ठीक है, फिर से देख लेते हैं थीम और उप थीम। एक क्वेश्चन और आ गया तो इसको भी देख ही लेते हैं। अब बताइए, वहाँ पे भोजन की बात थी, यहाँ पे क्या भोजन थीम से संबंधित सामाजिक सांस्कृतिक, सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दों को प्रभावी ढंग से सीखा जा सकता है। समुदाय के सदस्यों के माध्यम से, यदि सर्वेक्षण, क्षेत्र भ्रमण के माध्यम से, यदि बच्चे नारे बच्चों द्वारा तैयार किए गए हैं, यदि ये क्या मतलब है डी वाला तो भैया कुछ समझ में नहीं आ रहा है। आप बताइए क्या सही होगा, क्या सही होगा? भोजन के बारे में आपको बात करनी है, तुम्हारा क्या सही होना चाहिए यहाँ पे? डी कहीं ना कहीं वो गलत लग रहा है और बाकी सभी ऑप्शन क्या है, सही हैं। तो ए बी सी, तो ए बी सी पहले में है तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, ए बी सी। आप देख लीजिए, थोड़ा सा याद भी कर लीजिए कि भोजन की जो मुख्य मुख्य थीम हो किसमें किसमें बात की गई है। तो समुदाय के सदस्य, सर्वेक्षण, क्षेत्र भ्रमण, भोजन थीम पर परिचर्चा करना, प्रोजेक्टर सेमिनार आदि का आयोजन करना, ये आपको याद होना चाहिए। चलिए आज ये सिक्सटी टू, हम्म, ये नहीं हुआ अभी, ये क्वेश्चन अभी नहीं हुआ। आप बताइए इसमें क्या सही है, बताइए क्या सही है। कह रहा EVS सीखने के लिए, सीखने के समूह कार्यों को बढ़ावा दिया जा सकता है, किसके लिए? वे सहपाठी अधिगम को बढ़ावा देते हैं, ठीक है। वे बच्चों के बीच सामाजिक संपर्क सुधार करते हैं, अच्छा। बच्चों के बीच सहयोग को बढ़ावा देते हैं, ठीक है। वे EVS सीखने के लिए एकमात्र, एकमात्र से ये गलत हो गया। तो मेरा कहाँ पे भी ऑप्शन दिख रहा है, मेरा कहाँ पे दिख रहा है, A B C, A B C. तो किसमें दिख रहा है, ए बी सी फर्स्ट में है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, फर्स्ट सही हो जाएगा। आकलन में स्व आकलन बहुत अच्छा है, आकलन में स्व आकलन हमने आपको बहुत बार बताया कि आकलन तीन प्रकार के होते हैं। आकलन क्या होते हैं, तीन प्रकार के। एक होता है क्या, एक होता है आकलन तीन प्रकार के। आकलन भी कितने प्रकार के, आकलन तीन प्रकार के। एक होता है, एक होता है सीख, एक होता है अधिगम के लिए आकलन, एक होता है अधिगम के लिए आकलन, और एक होता है अधिगम का आकलन, एक होता है अधिगम के रूप में या अधिगम के समान। तीन तरह से आकलन होते हैं, यहीं से पूछा गया है। स्व देखिए अधिगम के लिए आकलन मतलब होता है कि जब आप क्या कर रहे हैं, मान लीजिए क्या कर रहे हैं, खीर बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, खीर। खीर जब बना रहे हैं तो जब सामान को चेक कर रहे हैं, चीनी डालना है, चावल डालना है, दूध डालना है, सामान को चेक चेक कर डाल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अधिगम के समान आकलन कहलाएगा, ठीक है। और जब खीर खा के किसी ने बताया कि खीर बहुत अच्छी बनी है तो अधिगम का आकलन हो जाएगा, ठीक है ना। और कह रहा है अधिगम के लिए आकलन। अब खाना मतलब खीर बनाते समय बीच में ही खीर को हमने क्या किया, टेस्ट कर लिया, तो क्या कहलाएगा, अधिगम के लिए आकलन। हमने इसलिए चेक किया ताकि क्या है, खीर अच्छी बनी कि नहीं, और अच्छा नहीं बना तो उसको फिर से थोड़ा सा उसमें चीनी उनी डाल सकें। तो स्वयं आकलन के लिए क्या हुआ भैया, अधिगम के लिए आकलन, अधिगम का आकलन तो होगा नहीं, अधिगम के रूप में या सीखने के माध्यम में मूल्यांकन। तो आपको इन तीनों से क्या सेंस निकल के आया, क्या होना चाहिए।
तो अधिगम के, अधिगम, अधिगम के रूप में जब सामान को चेक कर रहे हैं, जब आप अपने आप को चेक कर रहे हैं, अध्यापक जब अपने आप को चेक कर रहा है कि मैं सही हूँ कि नहीं हूँ, तो क्या हो जाएगा, सीखने के रूप में आकलन। या बच्चा खुद को चेक कर रहा है कि मैं कैसा हूँ कैसा नहीं हूँ, तो क्या कहलाएगा, स्वयं का आकलन करना। ये क्या कहलाता है, स्वयं का आकलन करना, यही कहलाता है अधिगम के रूप में चाहे अधिगम के समान। अब बताइए इसमें क्या होगा। प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के आकलन के दौरान एक भाषा शिक्षक, अच्छे से रीड करिए, एक भाषा शिक्षक को मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस पे ध्यान देना चाहिए? कौन भैया? आकलन के दौरान एक भाषा शिक्षक को निम्नलिखित में से किस पे ध्यान देना? औपचारिक, औपचारिक साप्ताहिक परीक्षा, ठीक है, उसे प्रगति पत्र दर्ज दे, प्रगति पत्र एक अवधि के अंत में परीक्षा लेना चाहिए जो उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण, ये तो नेगेटिव सेंटेंस है। शिक्षार्थियों के निष्पादन के बारे में विविध तरीके, विविध तरीके, ठीक है, जानकारी एकत्रित करना, उसे शिक्षार्थियों उनके माता पिता के साथ साझा करना, ये क्या होगा हमारा सही होगा, ठीक है। यहाँ से गृह कार्य से गलत हो जाएगा ये। ये क्वेश्चन अच्छा था। अब बताइए इसमें कैसे होगा। बच्चे एक या एक से अधिक भाषाओं के ज्ञान के साथ विद्यालय में आते हैं। एक से अधिक भाषाओं का ज्ञान बच्चों को सहायता करता है, ठीक है। हमने बताया कि बहुभाषिकता, मैंने क्या बताया, आप ध्यान से देखिएगा इस चीज़ को, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपको क्लियर होने वाले हैं, ध्यान दीजिए। बहुभाषिकता क्या चीज़, बहुभाषिकता, बहुसांस्कृतिक, बहुभाषिकता, बहुसांस्कृतिक, ठीक है, समावेशी, क्या है समावेशी कह सकते हैं, वैयक्तिक विभिन्नता। ये देखिए ये तीनों क्या है, बच्चे के लिए संसाधन के रूप में काम करती हैं और अध्यापक के लिए चुनौती, ठीक है। तो कह रहे अन्य भाषाओं एवं नए विषयों को आसानी से सीखने में, राष्ट्र के रीति रिवाजों एवं अन्य संस्कृतियों को सीखने समझने में, अन्य विद्यार्थियों के साथ न जुड़ जुड़ने तथा संवेदनशील होने में, अधिक अंक प्राप्त करने के लिए उन भाषाओं लिपि को सीखने के लिए। अब बताइए इसमें क्या सही होगा। ऑप्शन भी अच्छा अच्छा दिया इसमें, कोई बात नहीं है। अब बताइए क्या होगा इसमें। तो कह रहा है कि अन्य भाषाओं एवं नए विषयों को आसानी से सीखने के लिए जब क्या होगी, समावेशी कक्षा होगी तब, ठीक है ना। अब कह रहा है कि राष्ट्र के रीति रिवाजों में अन्य संस्कृतियों को समझने में, सबसे बेटर क्या हमारा ऐसा ही है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा ये है, क्योंकि भाषाओं के ज्ञान के साथ विद्यालय आते हैं। किस भाषाओं के, के साथ? अन्य भाषाओं एवं नए विषयों, अन्य भाषाओं के साथ आते हैं एवं नए विषयों को आसानी से वो सीख सकते हैं। ऐसा अधिक भाषाओं का ज्ञान बच्चों को क्या करता है? बच्चों के अंदर सृजनात्मकता, क्या सृजनात्मकता, रचनात्मकता, इन चीज़ों को क्या करता है? बढ़ावा देता है। समझिए भैया, आगे चलते हैं। ये अब HINDI का चल रहा है अभी आपका पैडागोजी, अभी HINDI का चल रहा है। कक्षा तीन के विद्यार्थी कॉपी को देखते समय भाषा के शिक्षिका ने कुछ त्रुटियाँ देखी और महसूस किया कि बच्चे लापरवाह हैं इसलिए वे त्रुटियाँ कर रहे हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है, बच्चे त्रुटियाँ करते हैं एवं दोहराते दोहरा रहे हैं क्योंकि इनमें दंड नहीं दिया जा रहा है। दंड आपको देना नहीं भैया। बच्चों की त्रुटियाँ स्वाभाविक है, हाँ, और उनके अधिगम का संकेत है। कि तो हम बार बार बताएं कि त्रुटियाँ करना बच्चों क्या है, अधिगम का हिस्सा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ले वाइगोत्स्की, यहाँ से हमने बार बार आपको बताया कि ले वाइगोत्स्की से क्या कहेगा, पियाजे से क्या कहेगा, ये सारी बात आपको हर बार बताई जाती है। अब बताइए यहाँ पे क्या होना चाहिए। ले वाइगोत्स्की कहते हैं क्या है, एक दूसरे से अंतःक्रिया के साथ सीखना, एक दूसरे के सहयोग के साथ सीखना। अपने पाठ की की इस तरह से योजना बनाएं कि वे कक्षा में अकेले बैठें तथा कक्षा के अंतर्गत बातचीत किए बिना कार्य करें। वार्तालाप नहीं करेंगे। ऐसे पाठ योजना बनाएं जिसमें अंतःक्रिया से बचने के लिए, अंतःक्रिया से बचना नहीं भैया, अंतःक्रिया करना है। कक्षा में अनुशासन बनाए रखें क्योंकि बनाने के लिए प्रोत्साहन, पुरस्कार और दंड नहीं देना है। एक ही ऑप्शन बच रहा है, वो हमारा डी। ठीक है ना। कह रहा है जोड़े एवं समूह कार्य के लिए योजना बनाए ताकि वह अंतःक्रिया कर सकें। चलिए आप बताइए। कह रहा है कक्षाएं, भारतीय कक्षाएं बहुभाषिक, बहुभाषिक कक्षाएं होती हैं। ठीक है, बहुभाषिकता के संदर्भ में ध्यान में रखते हुए प्राथमिक स्तर, प्राथमिक स्तर पर बहुभाषिक कक्षा के बारे में लिखित में कौन सा कथन सर्वाधिक है। ठीक है, शिक्षक को शिक्षार्थी की भाषा का नज़रअंदाज करते हुए विद्यालय की भाषा पर ध्यान देना। नहीं भैया, उसकी भाषाओं को क्या करना है, आपको महत्व देना है। घर की मातृभाषा, घर की भाषा या मातृभाषा घर बोलने जानी न कि घर बोलनी चाहिए, न कि विद्यालय। भारत में एकल भाषा विद्यालय होनी चाहिए। एकल शिक्षक शिक्षार्थी को उनके स्वयं की भाषा में संप्रेषण करने और अभिव्यक्ति हेतु प्रोत्साहित करें तथा उनको विचारों का सम्मान करें।
बस ज़्यादा नहीं, परेशान मत होइए, दस क्वेश्चन और बचा आपके सामने, आप लोग के सामने देख ही रहे होंगे कि दस क्वेश्चन और बचा है बस। ये तो अभी हमने कर लिया सत्तर वाला ना, इकहत्तर देखते हैं। ये तो आप आराम से कर सकते हैं, इसको लेना ही नहीं चाहिए था लेकिन फिर हमने ले लिया फिर भी। अब बताइए क्या सही है, देखते हैं कितने लोग सही कर पाते हैं इसको। ठीक है, तो कह रहा है एक अध्यापक एक अध्यापक का अपनी कक्षा में इस बात पर ध्यान देना जा, ध्यान दिया, बात पर ध्यान जाता है कि बच्चे को भाषा पढ़ने, भाषा को पढ़ने और समझने में कठिनाई हो रही है। तो जब पढ़ने में कठिनाई होगी भैया तो पढ़ने में अक्षम डिसलेक्सिया। ठीक है, अब बताइए इसमें क्या सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राथमिक स्तर पर आकलन के संदर्भ में सही है? आकलन के, आकलन भैया मतलब मूल्यांकन, एक होता है सतत और एक होता है व्यापक, याद रखिएगा। आकलन के प्रत्येक सत्र के अंत में करना चाहिए, नहीं नहीं नहीं। आकलन राज्य आधारित प्रक्रिया होनी चाहिए तथा रा, राज्य आकलन विद्यालय आधारित तथा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के साथ समावेशित होनी चाहिए। ठीक है, आकलन वर्ष के, वर्ष में एक बार, वर्ष में एक बार आकलन नहीं होना चाहिए। ये कह रहा है कि शिक्षण, ये कहीं ना कहीं एक ही ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे, यही हमको लगता है क्या होना चाहिए, सही होना चाहिए। अब बताइए आपके हिसाब से क्या सही है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बताइए क्या सही है। तो क्या होगा यहाँ पे, सी सही होगा। इसमें ज़्यादा सोचने की बात आप नहीं है, मैं बस देख रहा था कि आपके मनोभाव चेंज हो रहे हैं कि नहीं। आ जाइए, अब ये पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से आप किससे भाषा कक्षा हेतु प्रमाणिक सामग्री के रूप में स्वीकार करेंगे, प्रमाणिक सामग्री के रूप में स्वीकार करेंगे। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे भैया, समा, निम्नलिखित में से आपको, हाँ ठीक है, तो सही यहाँ पे क्या हो जाएगा, समाचार पत्र हो जाएगा। ठीक है ना, प्रमाणिक रूप से किसे समाज, किसको देंगे, समाचार पत्र को। अब बताइए इसमें क्या होगा। भाषा अधिगम के लिए सामग्री तैयार करने के सिद्धांतों में से एक है। ठीक है, बताइए, यहाँ थोड़ा भी आपको ध्यान देना है, ध्यान देना है, ध्यान देना है। तो कह रहा है प्रत्येक आयु वर्ग के लिए जटिल, जटिल तो नहीं भी आप बनाएंगे। भाषा अधिगम के लिए सामग्री आप अगर पाठ्य पुस्तक ही बना रहे हैं तो जटिल थोड़ी बनाएंगे। सामग्री औचित्यपूर्ण तरीके से स्तरानु स्तरानुसार होनी चाहिए। ठीक है, बच्चे के स्तर के अनुसार होनी चाहिए। किसी भी प्रकार की सामग्री चुनी जा सकती नहीं, किसी प्रकार की सामग्री क्या चुन लेंगे, बच्चे जो कर पाएंगे उसी प्रकार की सामग्री होनी चाहिए ना। सामग्री छोटा सा, छोटी हो ठीक है, बड़ी हो ठीक है, लेकिन सीमित नहीं होना चाहिए। यहाँ पे एक ही ऑप्शन हमको दिख रहा है, वो क्या है, बी। तो यहाँ पे सबका बी सही होना चाहिए। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला आप बताइए क्या होगा यहाँ पे।
भाषा अर्जन होता है, कई बार हमने बताया। बच्चे को व्याकरण के नियमों को पढ़ाना, दंड दिया जाता है, अवसर, बच्चे को भाषा के अवसर मिलते हैं। बच्चा बिना सचेत ध्यान में भाषा ग्रहण करता है। ठीक है, अब बताइए क्या सही होगा, थोड़ा सा दिमाग लगाना आपको। ये भैया आपको हमने कई बार बताया, एक होता है अधिगम और एक क्या होता है अर्जन, ठीक है ना। अधिगम जो क्या होता है, प्रयासपूर्ण होता है, ये सभी उद्देश्यों की पूर्ति करता है। इसमें सभी चीज़ें क्या होती हैं, फिक्स होती हैं, जैसे समय, अध्यापक, ठीक है ना, समय भी फिक्स होता है, अध्यापक भी फिक्स होता है, पाठ्य पुस्तक भी, सारी चीज़ें इसमें फिक्स होती हैं, ठीक है। और इसको कहीं भी कभी भी किसी के साथ किया जा सकता है, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें हमको क्या मिल रही है, ऑप्शन डी में। अधिगम क्या होता है, प्रयासपूर्ण, और ये क्या होता है, अनाशय होता है, मतलब ना चाह के भी क्या करते हैं हम, अर्जन कर लेते हैं कुछ चीज़ें ऐसी। भाषा के उत्पाद कौशल, बहुत सही, भाषा के उत्पाद कौशल क्या है बताइए। दो तरह से होता है भैया, एक होता है उत्पाद, ठीक है, और एक क्या होता है, ग्रहण, ठीक है। तो एक होता है ग्रहण वाला दो होता है और उत्पाद वाला दो होता है। जब हम क्या करते हैं, बोलते हैं या लिखते हैं तो उत्पाद कहलाएगा, ग्रहण करते हैं मतलब क्या करते हैं, या तो सुनते हैं या क्या करते हैं, पढ़ते हैं। तो उत्पाद का मतलब हो गया क्या, बोलना या लिखना, बोलना या लिखना हो जाएगा, ठीक है ना। आइए अगले क्वेश्चन पे। बच्चे सभी उन गतिविधियों द्वारा अभिप्रेरित होते हैं, बताओ भैया कौन सी गतिविधियों से अभिप्रेरित होते हैं? जिनकी योजना वयस्क द्वारा बनाई जाती है, नहीं, जिनकी योजना बच्चों, हाँ जिनकी योजना बच्चे द्वारा बनाई जाएगी उससे होंगे। जो बच्चे के लिए अर्थपूर्ण रूप से नहीं, ये भी नहीं, तो क्या होगा यहाँ पे सही हमारा क्या हो जाना चाहिए, बी हमारा सही हो जाना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। दुई द्विभाषी बच्चे या दो भाषा जानने वाले बच्चे किससे बात करते समय प्राय एक भाषा के शब्दों का प्रयोग करते हैं? बहुभाषिकता होना चाहिए, यहाँ कहीं कोई दिक्कत है नहीं। यहाँ पे क्या होना चाहिए, बहुभाषिकता। बताइए क्या होना चाहिए यहाँ पे। क्वेश्चन को थोड़ा सो छोटा कर देते हैं, सही है, क्वेश्चन गड़बड़ नहीं है, सही है अपनी जगह।
ठीक है। कह रहा है दुई भाषा, क्या कह रहा है? दुई भाषा बच्चों का, द्विभाषी बच्चे या दो भाषा जानने वाले बच्चे किसी से बात करते समय प्राय एक भाषा के शब्दों का प्रयोग करते हैं, कहलाता है क्या? संकेत। क्या कहलाएगा? संकेत। चाहे कोनो भाषा का प्रयोग करे भैया, लेकिन वो संकेत करते रहते हैं, हस्तचालक करते रहते हैं। तो ये, ये क्या होगा? संकेत या बदलना, इसी को कहते हैं। लास्ट क्वेश्चन है आज का ये हमारा। इसके बाद फिर हम कल पढ़ेंगे भैया किस चीज़ का। आज ये हमारा सत्रह तारीख का कंप्लीट हो गया पेपर, जिसमें SPECIAL PEDAGOGY टोटल है और कुछ कुछ चीज़ें कटी हुई हैं, जो मेन मेन क्वेश्चन हमने सारे क्वेश्चन को ले लिया है। विद्यार्थी के अधिगम के आकलन के लिए उपयोग की जाने वाली स्कोरिंग मार्गदर्शी को कहते हैं, जांच सूची कहते हैं। ठीक है ना, क्या कहते हैं? जांच सूची। बताइए क्या कहते हैं? विद्यार्थी के अधिगम के आकलन के लिए स्कोरिंग मार्गदर्शन को कहते हैं, क्या कहेंगे बोलिए? लास्ट क्वेश्चन है, सोच के जवाब दीजिएगा। रूबिक्स, जांच सूची, अनुसूची या विस्तृत सूची, क्रम निर्धारण मापी, बताइए क्या कहते हैं? ये भरा हमारा क्या कहलाता है? रूबी, रूब्रिक्स। क्या कहलाता है? रूब्रिक्स। ठीक है, ये स्कोरिंग मार्गदर्शी को प्रेजेंट करता है। जांच सूची मतलब उसे कहते हैं जब हम समस्या समाधानों वाले में ले आते हैं तब कहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्त आप लोग को सारी चीज़ें समझ में आई होगी। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि मैं कंटिन्यू आपका जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सबको जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर सकें। ठीक है फिर।